Communication एक शक्तिसाली साधन है जो हमें हमारे आसपास की दुनिया से जोडता है ये हमें एक दूसरे को सयोग करने और समझने में सक्षम बनाता है ये सबसे शक्तिसाली साधन है दुनिया में कई अलग अलग भाषाएं है और यदि आप इन भाषाओं को नहीं बोल पाते तो आपको एक समाधिंता का सामना करना पड़ेगा अब डेफ और सुनने वाली समुदाई के बीच समान सिती के कलपना करे क्या भी एक दूसरे से बात कर सकते हैं? नहीं ये एक बहुत बड़ा कम्युनिकेशन गैप होगा सुनना पाना डेफ का दोश नहीं है ये खुद्रत ही है इस संचार मुद्दे का समाधान भारतिय सांकेत एक भाषा आईएसल है यदि सुनने वाला समुदा इस भाषा को सीखता है तो ये उन्हें डेफ के साथ सायोग करने में सक्षम बनाता है आयेसल एक सुन्दर और एक्स्प्रेसिफ भाषा है ये इग्नॉर शब्द के लिए साइन है मैं उत्साहित था और उसे काहा I love you और मुझे इसके बदले एक थपड मिला So, video call Okay, मेरा जो experience है मैं बता तुम मेरे parents hearing है Okay, और मैं जब उनको phone करता हूँ तो मुझे पपा क्या habit है हाँ, मोबैल एक दम नजदिक लेंगे और इतना ही face दिखाएंगे, बस लोगों के आयेसल सीखने के बाद वे डेफ के साथ fluently बाद कर सकते है अब आयेसल शिक्षा के आयेसल कोस के साथ आयेसल की शक्ति को unlock कर सकते है अब basic vocabulary, वाक्य संचार, व्याकरण, संस्कृति और deaf शिक्षाचार भी सिख सकते है ये सब online immersive course में पढ़ाया जाएगा अन्या उबाव course की विपरित हमारा interactive course है जिसमें शिक्षक स्टूडेंट को सोचने और खुद को sign language से अब विव्यक्त करने के लिए प्रोचसाहित करता है सवाल और जवाब के सेशन होंगे और बहुत सारी प्रेणाय होंगी course सुनने वाले और deaf समुदाई के बीच की को कम कर देगा यह जरूरी है कि सभी की भाषा का सम्मान किया जाए यह course उन सभी के लिए खुला है जो deaf के साथ सीखना और समवाद करना चाहते है ना केवल आप बल्कि आप अपने मित्रों और परिवार के सद्यसों को भी कोस में शामिल होने और ISL सीखने की प्रत्रिगा का आनन लेने के लिए ला सकते है कोस 3 अपरेल 2023 से शुरू होगा यह एक महिने का कोस है और सोमवार से शुक्रवार हर रोज एक घंडे के लिए होगा एक बार जब आप कोस में शामिल हो जाएंगे तो आप निश्चित रूप से इसका आनन लेंगे